Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं या फिर पुराने यूट्यूबर हैं, मुझे ये अच्छे से पता है कि आप में से कई सारे यूट्यूबर ऐसे भी होंगे जिन्होंने अभी तक अपने यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन में कुछ भी नहीं लिखा है, वो बिल्कुल ब्लैंक कर रखा है। तो फ्रेंड्स, क्योंकि उनको ये पता ही नहीं है कि इसमें लिखने से क्या होता है, क्या फ़ायदा होता है हमारा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जब भी कोई भी अगर हमारी ऑडियंस जो है वो हमारे चैनल के ऊपर जब विज़िट करती है, कोई भी हमारे चैनल के ऊपर विज़िट करता है और उसे हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं, वो हमारी वीडियोस देखता है और उसे कोई क्वेरी होती है, कोई क्वेश्चन होता है माइंड में, तो वो आपके अबाउट सेक्शन में जाता है और वहाँ सबसे पहले तो वो ये चेक करता है कि आपका जो चैनल है ये किस कैटेगरी का है, मुझे इसे सब्सक्राइब करना चाहिए या नहीं, मतलब मुझे इसे सब्सक्राइब करने से फ़ायदा होगा या नहीं। तो आपके सबसे पहले तो वहाँ पे कैटेगरीज को वो देखता है कि किस चैनल, किस किस तरह के आप वीडियोस बनाते हैं। उसके बाद वहाँ वो आपकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन को ढूंढता है जिससे वो आपको मेल के द्वारा कॉन्टैक्ट कर सके, अपनी क्वेरी पूछ सके, या फिर आपके इंस्टाग्राम, फेसबुक जो भी आईडीज़ हैं वो भी वहाँ पे मेंशन होती हैं, तो वहाँ से वो आपको कॉन्टैक्ट कर सकता है और अपने क्वेश्चंस का आंसर आपसे पूछ सकता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आपको अपने YouTube channel ke about section में क्या लिखना है और कैसे लिखना है। ठीक है, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। मैं आपको सारा प्रोसेस अपने मोबाइल से ही करके दिखाऊंगा, क्योंकि ज़्यादातर लोग मोबाइल फ़ोन ही यूज़ करते हैं अपना यूट्यूब चैनल ऑपरेट करने के लिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे हमें सर्च करना है studio dot youtube dot com. इस पे सर्च करना है हमें, इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें कंटिन्यू टू स्टूडियो के ऊपर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं जैसा डेस्कटॉप में खुलता है वैसा ही डायरेक्ट खुल जाता है अब। ठीक है, आपको डेस्कटॉप मोड में करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, डायरेक्ट ही ये वैसा खुल गया जैसे डेस्कटॉप पे दिखाई देता है। मैंने इसमें अपने यूट्यूब चैनल में लॉगिन किया हुआ था, तो यहाँ पे डायरेक्ट मेरा अकाउंट खुल गया। आपको भी लॉगिन करके रखना है और फिर स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम पर जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे लेफ़्ट साइड में दिखाई दे रहे होंगे। तो इसमें जो नीचे से सेकंड नंबर पे जो ऑप्शन है वो कस्टमाइजेशन का है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है।
उसके बाद आपके सामने ये तीन ऑप्शन आते हैं, लेआउट, ब्रांडिंग और ये बेसिक इन्फो पे आपको आ जाना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये डिस्क्रिप्शन है, जो ये ब्लैंक पड़ा हुआ है, हमें यही हमारा अबाउट सेक्शन होता है जो वहाँ पे हमें दिखाई देता है। ठीक है, तो हमें यहाँ पे ही लिखना है। अब इसमें क्या-क्या लिखना है, कैसे लिखना है, वो सारी चीज़ मैं आपको यहाँ पे खुद लिख के दिखाऊंगा। जैसे मेरा ये चैनल है, इस पर मैंने मोबाइल्स का, टैब्स का, लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स, इन सब का जो मोबाइल फ़ोन्स हैं उनकी रेंज, उनके प्राइसेस, उनके बारे में यहाँ पे बताया हुआ है इस चैनल में। आपका जिस कैटेगरी का चैनल है आप उस कैटेगरी से रिलेटेड लिखेंगे। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे, मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना है Hello Friends. हिंदी में भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, जैसा आपको अच्छा लगे। Hello Friends, उसके बाद आपको यहाँ पे कोमा लगा देना है, फिर नीचे आ जाना है welcome to my channel, welcome to my channel, जो फिर आपका चैनल का नाम है वो आपको लिख देना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जो मेरे चैनल का नाम है, ठीक है, welcome to my channel perfect Amazon Vikas, ठीक है। उसके बाद फुल स्टॉप, फिर आपको नीचे आ जाना है। अब यहाँ पे आपको अपने चैनल के बारे में बताना है कि आप किस कैटेगरी की वीडियोस बनाते हैं। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर आपको, तो मेरा जो ये मोबाइल से रिलेटेड है तो मैं वो लिख सकता हूँ। यहाँ पे आपका टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है तो आप उससे रिलेटेड लिखेंगे, गेमिंग से रिलेटेड है तो आप गेमिंग वीडियोस के बारे में लिखेंगे कि मैं गेमिंग की वीडियो बनाता हूँ, टेक से रिलेटेड है तो मैं टेक्नोलॉजी के टिप्स ट्रिक्स देता हूँ, यूट्यूब के रिगार्डिंग टिप्स ट्रिक्स देता हूँ, तो वो सब आपको लिखना है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा, यहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन्स, टैबलेट्स, लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स से रिलेटेड हर तरह की जानकारी मिलती है, ठीक है। इस तरीके से आपको लिख देना है। ये आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से लिख दिया है, ठीक है। थोड़ा मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको अब लिखना है, ये आप अपने चैनल की कैटेगरी के अकॉर्डिंग लिख देंगे। मैंने अपने चैनल की कैटेगरी के अकॉर्डिंग लिख दिया है, ठीक है। अगर आपका टेक्नोलॉजी का है तो आपको लिख देना है यहाँ पे। मैं आप यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स ट्रिक्स देते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं, जो भी आप करते हैं वो आप लिख देंगे। उसके बाद अब आपको ये कॉमन लाइन लिखनी है कि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ पे आप कमेंट में यहाँ पे डबल एम आएगा, ठीक है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपके मैं आपकी क्वेरी को सॉल्व करने में आपकी पूरी हेल्प करूँगा हेल्प करूँगा। इस तरीके से आप लिख सकते हैं, ठीक है। इतना हो गया। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है फिर से टैप करके, और यहाँ पे आप लिख सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर भी ज़रूर करें, ठीक है। ये इस तरीके से आप लिख सकते हैं, लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें। उसके बाद नीचे यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट इन्फो डाल सकते हैं अपना, यहाँ पे आप ईमेल आईडी अपनी लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अभी इसको ब्लैंक छोड़ रहा हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ईमेल आईडी आपको डालनी है, ईमेल आईडी यहाँ पे आ जाएगी आपकी, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे और भी कुछ लिख सकते हैं, यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट इन्फो हो गया, यहाँ पे आप नीचे या कॉन्टैक्ट इन्फो से पहले आप एक और चीज़ लिख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे आप thank you लिख सकते हैं, thank you, only thank you रहने दीजिए आप, यहाँ पे लिख दीजिए thank you, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे कॉन्टैक्ट इन्फो में ईमेल आईडी आप डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपने सबसे पहले welcome कर दिया, अपने चैनल की कैटेगरी डाल दी कि आप किस तरह की वीडियो बनाते हैं। उसके बाद आपको कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो आप कमेंट इस तरीके से लिख सकते हैं आप। उसके बाद आपको अगर वीडियोस अच्छी लगती हैं तो यहाँ पे तो आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपने कॉन्टैक्ट इन्फो डाल दी, किसी को क्वेरी है तो आपसे इस ईमेल आईडी पे मेल करके पूछ सकता है जो भी उसको पूछना हो। तो मैं अभी इसको हटा देता हूँ, मुझे यहाँ पे अभी ये नहीं देनी है, ठीक है। तो आप ये जब सब कुछ लिख लेंगे इस तरीके से तो आप देख सकते हैं मेरा अब ये फुल हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे पब्लिश का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पे पब्लिश कर देना है।
उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ कि ये कैसा दिखाई देगा आपके अबाउट सेक्शन में। यहाँ पे आ जाना है, इसको जूम करते हैं और जो आपका चैनल का आइकन है यहाँ पे राइट साइड में, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको your channel पे क्लिक करके रखना है, टैप करके रखना है और उसे ओपन इन न्यू टैब में ओपन करना है। तो उसके बाद हम ये न्यू टैब देखते हैं अब। तो ये आ गया हमारा चैनल और यहाँ पे हमें अबाउट सेक्शन के अंदर जाना है। तो आप देख सकते हैं जो मैंने लिखा था वो सारा यहाँ पे इस तरीके से आ गया। तो अब ये देखने में भी अच्छा लग रहा है और कोई भी आएगा यहाँ पे तो उसे पता लग जाएगा कि किस तरह की जानकारी यहाँ पे मिलती है, ठीक है। और अगर उससे कोई क्वेरी होगी तो वो हमसे क्वेश्चन भी कर पाएगा। तो इस तरीके से आप अपने YouTube Channel ke About section में लिख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आपको अपने YouTube Channel ke About section में क्या लिखना है, कैसे लिखना है, सारा प्रोसेस मैंने आपको सिखा दिया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.